ठंडियों के मौसम शुरू हो गई है और इस टाइम पे बिहार का फेमस गर्मा गर्म litti chokha मिल जाए तो फिर क्या ही कहना। वैसे litti chokha आप कभी भी किसी भी मौसम में बना सकते हैं, लेकिन इसे ठंडी में खाने की मज़ा ही कुछ और है। तो चलिए आज हम बनाएंगे बिहार का फेमस बहुत ही टेस्टी litti chokha, और वो भी बिना किसी तंदूर के। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे ना, इसका चोखा तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर दो बैगन और चार टमाटर ले लिए हैं। तो सारे सब्जियों को हमने यहाँ पर अच्छे से धुल लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, बैंगन में इस तरह से हल्का हल्का कट लगा लेंगे। तो इससे क्या होगा ना, बैंगन जो है ना जल्दी से पक जाएगा। और जहाँ पर हमने कट लगाया हुआ है ना, उसके अंदर इस तरह से हम लहसुन के कलिया और हरी मिर्च डाल देंगे। इससे क्या होगा ना, साथ में लहसुन और हरी मिर्च भी पक जाएगा। इसे हमें अलग से पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक बैगन में हम चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे। वैसे हरी मिर्च आप अपने हिसाब से जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं ना, उतना आप इसमें डाल सकते हैं। तो लीजिए, दोनों बैगन में हमने इस तरह से हरी मिर्च और लहसुन डाल दिया है। तो चलिए अब इसे हम पका लेते हैं। तो इसे पकाने के लिए हमने यहाँ पर गैस के ऊपर इस तरह से एक जाली रख लिया है और जाली के ऊपर हम इस तरह से दोनों बैगन रख देंगे। और देखिए साइड में, जाली के साइड में ना थोड़ा थोड़ा जगह बचा हुआ है, तो साइड साइड में इस तरह से हम टमाटर भी रख देंगे। टमाटर भी साइड साइड से पकते रहेंगे। अब हम क्या करेंगे ना, बैंगन को अलट पलट करते हुए, यानी कि बैंगन का साइड और टमाटर का साइड चेंज करते हुए इसे हम पका लेंगे। तो जब तक ये पक रहा है ना, तब तक हम आटा गूंद के तैयार कर लेते हैं। बीच बीच में हम बैंगन को भी अलटते पलटते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम तीन कप गेहूं का आटा ले लिए हैं। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसमें हम पानी डाल के इसका हम सख्त आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन हमारे इधर इसमें तेल नहीं डाला जाता है। इसी तरह से इसका आटा गूंद के तैयार कर लिया जाता है। तो लीजिए, इसका मैंने इस तरह से सख्त आटा गूंद के तैयार कर लिया है। तो अभी इसे हम साइड रख देंगे। अब हम क्या करेंगे ना, स्टफिंग के लिए यानी कि सत्तू के लिए हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ आठ से दस लहसुन कलियाँ और चार से पाँच हरी मिर्च। तो हरी मिर्च यहाँ पर आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं। और साथ ही में मैं यहाँ पर ले रही हूँ डेढ़ इंच अदरक के टुकड़े। अब इसे हम चॉप कर लेंगे। तो लीजिए, इस तरह से मैंने इसे चॉप कर लिया है। आप चाहे तो इसे बारीक बारीक कट भी कर सकते हैं। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसी चॉपर में हम दो प्याज को भी डाल के इसे भी हम चॉप कर लेंगे। तो लीजिए, इस तरह से हमने प्याज को भी चॉप कर लिया है। तो अभी इसे भी एक बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें ये चॉप किया हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें से हम बचा लेंगे। इसे हम बाद में चोखे में इस्तेमाल करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच कलौंजी, जिसे हम मंगरेला भी कहते हैं, और साथ ही में इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन को ना हम इस तरह से हाथ पर लेकर क्रश करके डालेंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ आठ से दस साबुत काली मिर्च। तो काली मिर्च को ना हम इस तरह से दरदरा सा कूट लेंगे और कूट के इसमें हम डाल देंगे। इससे ना Litti में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आती है। तो इस तरह से मैंने इसे दरदरा सा कूट लिया है।
और साथ ही में इसमें हम बारीक कटी हुई हरा धनिया भी डाल देंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ डेढ़ कप रोस्टेड चना का सत्तू। जो रोस्टेड चना आता है ना, उसको आप घर पर पीस लीजिएगा ना तो आपके घर पर ही चना सत्तू तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप चना का सत्तू ले लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे टेस्ट को अकॉर्डिंग नमक और साथ में इसमें हम डालेंगे आधा नींबू का रस। तो इस नींबू में ना रस थोड़ा सा ज़्यादा थी तो मैंने इसमें आधा ही नींबू का रस डाला है। अगर आप छोटे साइज़ के नींबू ले रहे हैं या फिर किसी किसी नींबू में होता है ना रस थोड़ा सा कम होता है तो आप इसमें एक नींबू का भी रस डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे मेन इंग्रेडिएंट्स, वो है सरसों का तेल। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ से दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप कच्चा सरसों तेल खाना पसंद नहीं करते हैं, बहुत लोगों की ना इसकी स्मेल आती है, तो आप इसकी जगह अचार का मसाला और तेल डाल सकते हैं। लेकिन सच कहूँ तो बिहारी लिट्टी चोखा सरसों तेल के बिना अधूरा है। तो यहाँ पर हमने सत्तू को अच्छे से मिक्स कर लिया है, लेकिन यहाँ पर जो सत्तू है ना हल्का हल्का भुरभुरा सा लग रहा है। तो आप चाहे तो इसमें एक से डेढ़ चम्मच सरसों का तेल और भी ऐड कर सकते हैं, या फिर आप मेरी तरह एक से डेढ़ चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। और पानी डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर देखिए इसे मिलाने के बाद इस तरह से ये जो सत्तू है ना इस तरह से सॉफ्ट हो गई है। जब इसे हम हाथ में लेके इस तरह से बांधेंगे ना, देखिए कितना आसानी से ये बन जा रहा है। तो इसका मतलब ये अच्छे से मिक्स हो गया है और ये एकदम परफेक्ट मिक्स हुआ है। इसकी जो स्टफिंग है ना हमें इसी तरह से चाहिए, ज़्यादा इसे भुरभुरा हमें नहीं रखना है। तो अब इसे हम साइड रख देंगे। अब चलिए हम बैगन और टमाटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए बैगन पहले ही पक गया था तो इसे हमने निकाल लिया है और यहाँ पर टमाटर भी पक गया है। अब बैगन और टमाटर का जो छिलका है ना ऊपर का हम छील लेंगे और ये जो बैगन का डंठल है ना इसे हम कट करके हटा देंगे। अब आप चाहे तो टमाटर को मैसर से मैश कर सकते हैं या फिर आप चॉपर में डाल के इसे आप चॉप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हम चार बॉयल किए हुए आलू ले लिए हैं। आलू को हमने पहले ही बॉयल कर लिया था। अब हम क्या करेंगे, आलू को छील लेंगे और इसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो हम साइड में दो प्याज बचा के रखे थे ना उसे हम चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पर इसे हमें एकदम फाइन चॉप नहीं करना है, इसे हमें हल्का सा दरदरा सा ही रखना है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसी चॉपर में हम टमाटर और बैगन को भी डाल के इसे हम हल्का हल्का चॉप कर लेंगे। तो इसे हमें ध्यान रहे कि फाइन नहीं चॉप करना है, बस इसे हमें हल्का हल्का ही चॉप कर लेना है। अगर आप चाहे तो बैगन और टमाटर को हाथ से भी हल्का हल्का मैश कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो मैसर से भी मैश कर सकते हैं, या फिर आप मेरी तरह चॉपर में डाल के इसे आप हल्का हल्का चॉप भी कर सकते हैं, जिससे कि ये हल्का हल्का मैश हो जाए। तो यहाँ पर बैगन और टमाटर को हमने इस तरह से मैश कर लिया है। अब इसमें बॉयल एंड मैश किए हुए आलू डाल देंगे और साथ ही में ये चॉप किए हुए अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल देंगे। अब इसमें हम टेस्ट को करनी नमक डाल देंगे और एक से डेढ़ चम्मच इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। सरसों का तेल डालने से ये बिल्कुल ही कड़वापन नहीं लगता, बल्कि इसकी टेस्ट और भी बढ़ जाता है। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये चोखा इतनी टेस्टी बनती है कि एक बार बनाने के बाद आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। और यहाँ पर देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने और ये हमारा बहुत ही टेस्टी चोखा बनके तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हैं अभी से ये देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है। तो चलिए अभी इसे हम साइड रख देते हैं और चलिए फटाफट से हम Litti बना लेते हैं। तो इसके लिए हम आटे से लोई तोड़ लेंगे और इसका हम मीडियम साइज़ का पेड़े बना लेंगे।
इस तरह से देखें। अब हम क्या करेंगे ना, हाथ में थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे ताकि ये चिपके ना। अब इस पेड़े को ना इस तरह से कटोरी का शेप दे देंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये देखें इस तरह से। अब इसके अंदर हम स्टफिंग डाल देंगे, यानी कि सत्तू डालेंगे और इसे हम इस तरह से अच्छे से दबाते हुए इसके अंदर हम सेट कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। अब इसे हम अच्छे से सील कर लेंगे। तो इस तरह से घुमाते हुए इसे हम सील करेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और इसमें का जो एक्स्ट्रा आटा है ना, इसे हम इस तरह से घुमा के निकाल देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से एक Litti हमने बना ली है। तो इसी तरह से बाकी का भी Litti बना के तैयार कर लेंगे। तो बस पहले आपको एक पेड़े बना लेना है और उसके बाद पेड़े को कटोरी का शेप दे देनी है इस तरह से देखें। और इसके अंदर आप स्टफिंग भर लीजिए, यानी कि सत्तू भर लीजिए। तो सत्तू आपको उतना ही इसमें डालना है जितना का आपको पसंद है। और उसके बाद इस तरह से आपको सील कर लेनी है। बहुत ही आसान है इस Litti को बनाना फ्रेंड्स। अब इसमें का जो एक्स्ट्रा आटा है ना, आप चाहे तो निकाल भी सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसी में दबा सकते हैं। तो इसी तरह से बाकी का भी Litti बना के हम तैयार कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने इतने सारे Litti बना ली हैं। तो चलिए अब इसे हम सेक लेंगे। वैसे Litti को सेकने का ट्रेडिशनल तरीका है, इसे हम अंगारे पर या फिर तंदूर पर सेकते हैं, लेकिन हर जगह पर अंगारे या तंदूर तो मिलती नहीं है, इसीलिए आज इसे हम अपम पैन में सेकेंगे, जो कि बहुत ही आसानी से इसमें बन जाता है। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप चाहे तो जाली के ऊपर भी सेक सकते हैं, जिसके ऊपर हमने बैगन और टमाटर को पकाया था, या फिर आजकल तो ऑनलाइन दाल बाटी मेकर भी मिलता है तो उस पर भी आप बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए सारे Litti को हमने इस तरह से अपन पैन के सांचे में डाल दिया है। और जब ये एक साइड से हल्का सा सीख जाएगा ना, तब इसका हम इस तरह से इसका साइड चेंज कर देंगे। और इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसका साइड चेंज करते हुए इसे हम अच्छे क्रिस्प होने तक सेक लेंगे। तो इसे सेकने में ना आठ से दस मिनट लग जाता है और ये बहुत ही बढ़िया से आठ से दस मिनट में सेक जाता है। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दूँ, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें कितना बढ़िया से Litti सिक रहा है। एक बार जब आप इस तरीके से Litti बना लेंगे ना तो आपको कोई भी तंदूरी या अंगारे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बार बार आप इसी तरीके से इसमें Litti बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि इसमें बनाना बहुत ही आसान है, इसमें बहुत ही बढ़िया से Litti बन जाता है।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं Litti का कलर चेंज हो गया है और Litti में हल्का हल्का इस तरह से क्रैक्स आने लगी है, यानी कि Litti हल्का हल्का इस तरह से फटने लगी है। तो ये इंडिकेशन है कि Litti अंदर तक अच्छे से पक गई है। तो बस इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है, अब इसे हम निकाल लेंगे। तो इस ठंड की मौसम में एक बार मेरे तरीके से इस Litti को ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। वैसे तो Litti जो है ना, कभी भी आप किसी भी मौसम में बना सकते हैं, लेकिन ठंड की मौसम में गर्मा गर्म घी में डुबाया हुआ Litti और चोखा, इसका खाने की मज़ा ही कुछ और है। तो लीजिए तैयार है बहुत ही टेस्टी एकदम बिहारी स्टाइल ये गर्मा गर्म litti chokha और साथ में ये देसी घी। तो बिहार में ना Litti को चोखा और देसी घी के साथ सर्व किया जाता है, या फिर आप चाहे तो Litti को सीधे देसी घी में डुबो के भी ले सकते हैं, या फिर आप मेरी तरह पहले Litti को तोड़ लीजिए और उसके अंदर आप घी डालिए, उसके बाद आप इसे चोखे के साथ खाइए। बहुत ही टेस्टी लगती हैं फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े की लगती हैं। तो इस बिहारी litti chokha को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाना ही बहुत आसान है।
तो इसे एक बार आप ज़रूर बनाइएगा और इसे ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.